लड़ रहा हूं मैं चकड रहा हूं पुरी तरह से बिखर जाने की भी एक खुबसूरती है कि जो अब कुछ भी नहीं रहा वह या तो अब कुछ भी बन सकता है या तो कुछ भी नहीं उसकी मरजी फिर क्या था उठा लिये अपने बिखरीवी शक्षियत के टुकड़े सोचा कर दूंगा सब सही फिर से कोशिश क करके पर दिल और दिमाग की तो थे आसु भरे मुखडे बहुत समझाय पर मानना कहां था सब हार क्या गये देवदास की तरह गम जो मनाना था फिर मारी खुद को एक छपेट घसिट कर ले गया खुद को शीशे की तरह बता क्या हो गया है तूं सासे चल रही है ना तो तो फिलिंग्स में उलच जाता है जो खुद को इतना बेबस और छोटा मान लेता है इन सारी फिलिंग्स, इमोशन, सटेश्मेंट, सक्सेस, फेलियर, हारना जितना इन सबसे परह है तूं एक मातर द्रिश्टा अब बाप है तूं सबका होश मेया पहचान खुद को देख क्यों विशालता कौन है तूं एक लूजर जो हार गया है फिलिंग्स में उलच के निकम्मों की तरह पड़ा हुआ है या एक वारियर जो गहरे से गहरा घाउ सहकर भी लड़ने के लिए फिर तयार खड़ा है अमावस्या की राथ है तूं या फिर वो सुलच जो स्वयम रो फाई करें उनको यू छोड़के कुछ से ही क्यों तो यू मूँ मोडता है अब आसू और मत बहाना जितना रोना था रोल लिया फाई खड़ाओ चल पैन उठा काम पे लग टर रहा है ना तू फिर से नहीं कहानी लिखने से ये सोच कर कि अगर यह वाली अधूरी रह गई तो तो क्या हो गया यार अगर अधूरी रह गई तो अधूरी ही सही लिख तो सही अरे भले ही समय किता भी क्यों ना जला दे कुछ खूबसूरत सा लिख भले ही अधूरा ही सही और वैसे भी सबसे खूबसूरत कहानिय तो अकसर ही अधूरी होती है ना यार झाल